Good morning students. In this video we will learn about data transfer on the internet. अब इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि कैसे data transfer होता है एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर पे through the network, through the internet कैसे ट्रांसफ़र होता है। अब ये ट्रांसफ़र जो होता है वो डिजिटली होता है। तो यहाँ पे बहुत सारे प्रोसेस इस बीच में इंक्लूड होते हैं, एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम के बीच में data transfer के बीच में। अब उन सारे स्टेप्स को एक बार ईजीली यहाँ पे हम समझ लेते हैं। एक्चुअली ये पूरा कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, लेकिन यहाँ पे काफ़ी ईजी स्टेप्स में दिया गया है आपकी बुक में। तो ये मेथड आपको याद कर लेना है, समझ लेना है कि कैसे काम करता है ये। सबसे पहले बात करते हैं data travels across the internet in packets. ये सबसे पहला स्टेप है। इसके पहले भी बहुत सारे हैं, इसको भी हम बताएंगे आपको। तो चलिए सबसे पहला स्टेप हम ये जान लेते हैं, data travels across the internet in packets. Internet पे डेटा पैकेट्स के फॉर्म में ट्रांसफ़र होता है। तो यानी सबसे पहले जो भी आप इंफॉर्मेशन सेंड करना चाहते हैं वो छोटे-छोटे पैकेट्स में डिवाइड होता है। दूसरा स्टेप है यहाँ पे each packet carry a fix size. हर पैकेट का एक साइज़ फिक्स होता है। यानी मान लीजिए हमारे पास वन एम बी का डेटा है, तो यहाँ पे जितने पैकेट्स डिवाइड होंगे लगभग उनका एक फिक्स साइज़ है। Third, these packets are address with a header and footer. Her packet के साथ दो इंफॉर्मेशन अटैच होती है, एक सोर्स की और दूसरा डेस्टिनेशन की, जिसको हम हेड्स और ट्रेल्स भी कहते हैं। ये हर पैकेट के साथ अटैच होता है। Next, the header and footer contain the information about the data source and destination. जो मैंने आपको अभी बताया कि हर पैकेट के पास दोनों इन्फॉर्मेशन होती है, यानी सेंडर कौन है और रिसीवर कौन है। ये सारे पैकेट्स क्या करते हैं, may not follow the same path. जब भी ये नेटवर्क पे ट्रैवल करते हैं, यानी कि जब भी ट्रैवल करते हैं तो इसके बीच में बहुत सारे रूटर्स आते हैं, बहुत सारे सर्वर्स आते हैं इस, इस द वे में। लेकिन यहाँ पे सारे पैकेट्स एक ही रूट फॉलो नहीं करते हैं, they follow the different paths. ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है फिजिकल लेयर की, ये रूटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है जो आपके नेटवर्क में राउटर लगा हुआ है। Different packets, sorry, packets travel from one machine to another machine until they reach their destination. अब ये ट्रैवल करते रहते हैं नेटवर्क पे, क्योंकि हमने कहा सारे अलग-अलग, अ, पाथ फॉलो करते हैं, तो यहाँ पे लेटेंसी और डिले भी अलग-अलग होता है। लेटेंसी और डिले का मतलब है कि हर पैकेट को पहुँचने में अलग-अलग टाइम लगता है सोर्स से डेस्टिनेशन तक। एट the end क्या होता है, सारे पैकेट्स रिसीव होते हैं रिसीवर की साइड में। अब ये पैकेट्स वैसे ही अरेंज हो जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे जब अलग-अलग रूट फॉलो करते हैं तो अलग-अलग टाइम भी लगता है इनको। तो हो सकता है कि लास्ट वाला पैकेट सबसे पहले पहुंच जाए, यानी अलग-अलग सीक्वेंस में ये पहुंचते हैं। तो at the end before receiving the जो मैसेज है उससे पहले यहाँ पे सारे पैकेट्स अरेंज हो जाते हैं उसी फॉर्मेट में, एक सीक्वेंस में, जिससे कि जो आपका मैसेज है वो रीडेबल रहे। तो ये एक सारे, अ, प्रोसेस होने के बाद जो है आपका मैसेज रिसीवर को रिसीव होता है।
ठीक है, तो अगर मान लीजिए इस बीच में कोई पैकेट मिसिंग हो जाता है तो उस कंडीशन में क्या होगा कि मैसेज डिस्प्ले नहीं होगा। अब यहाँ पे एक मैसेज सेंड किया जाएगा सोर्स मशीन को रीसेंड द डेटा, वो डेटा फिर से सेंड करने के लिए। तो ये पूरा प्रोसेस जो है बार-बार चलता रहता है जब तक कि इंफॉर्मेशन प्रॉपरली डिलीवर ना हो जाए। ठीक है, अगर आप, हमने large amount of data send किया है तो यहाँ पे बहुत सारा टाइम लगेगा, लेकिन at the end packets receive होंगे, रिफॉर्म होंगे और फिर मैसेज डिस्प्ले होगा। अब इस प्रोसेस को थोड़ा सा डिटेल में समझ लेते हैं, ये कैसे काम करता है। ये एक्चुअली यहाँ पे आपको इजीली स्टेप्स में दिया गया है, लेकिन इसके पीछे एक पूरा कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, उसके बारे में जान लेते हैं। तो चलिए मैं दूसरी चीज़ें आपको समझाता हूँ। सबसे पहले हम देखते हैं इसके पीछे जो बैकग्राउंड जो परफॉर्मेंस है वो होती है OSI मॉडल की। OSI का मतलब है ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन। ये एक तरह का रेफरेंस मॉडल है, यानी ये एक्चुअली नहीं है, लेकिन यहाँ पे लॉजिकली इस तरीके से डिज़ाइन किया गया है कि आपका जो पैक इन्फॉर्मेशन है वो इस किस तरीके से डिलीवर होगा। तो OSI लेयर जो है ये कॉन्सेप्ट 1984 में आया था, लेकिन आज के टाइम में हम इसको OSI लेयर नहीं कहते हैं, इसको हम कहते हैं नेटवर्क आर्किटेक्चर लेयर या नेटवर्क आर्किटेक्चर मॉडल कहते हैं इसको, जो इंटर कंप्यूटर कम्युनिकेशंस में यूज़ किया जाता है। एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर के बीच में जब कम्युनिकेट करते हैं, इट मीन जब हम टेक्स्ट, ऑडियो, वीडियो कुछ भेजते हैं या रिसीव करते हैं तो वहाँ पे ये मॉडल्स काम करते हैं। ये पूरा जो कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, यहाँ पे OSI लेयर करते क्या है कि इस पूरे कॉम्प्लेक्स प्रोसेस को लिटिल स्मॉलर थिंग्स में, मैनेजेबल टास्क में डिवाइड कर देते हैं, सेवन मल्टीपल टास्क में, ताकि हर लेयर जो है यानी हर लेयर अलग-अलग तरीके से इंडिविजुअली अच्छे से परफॉर्म कर सके। अब ये सेवन लेयर्स कौन-कौन सी हैं, वो है application, presentation, session, transport, network, data link और फिजिकल लेयर। अब यहाँ पे जो सेवन लेयर्स हैं, इनका जो नाम याद करना थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है या मुश्किल है, तो आप इसको शॉर्ट फॉर्म में याद कर सकते हैं, A P S T N D P. A for application, P for presentation, S for session, T for transport, N for network, D for data link और P फॉर फिजिकल। अब यहाँ पे प्रेजेंट पी दो बार आता है तो आप कंफ्यूज मत होइएगा, one P for presentation and second P for physical layer. Physical layer सबसे लोवेस्ट लेयर होती है, सबसे फर्स्ट लेयर है आपके रेफरेंस मॉडल की। इस लेयर के अंदर क्या होते हैं, जब आपके हार्डवेयर कंपोनेंट्स आते हैं, जैसे कि केबल्स आती हैं उसके अंदर, जिनको आप टच और फील कर देख सकते हैं। लाइक यहाँ पे आपके रूटर्स आएंगे, स्विचेस आएंगे, यहाँ पे केबलिंग आएगी, आपके कंप्यूटर्स होंगे, यानी फिजिकल कंपोनेंट्स होते हैं। दूसरा है जो यहाँ पे आप इसके काम भी समझ लेते हैं। फिजिकल लेयर का जो काम होता है वो बेसिक पर्पस यहाँ पे देखिए, Physical layer, it provide a physical medium through which bit are transmitted. एक फिजिकल मीडियम यानी कि cable connection, dedicated connection one computer to another computer. It may be wired, it may be wireless, दोनों हो सकता है। डेटा लिंक लेयर का क्या काम है? It is use for error free transfer. इसका जो काम है वो फ्रेम्स में डिवाइड करना, फ्रेम्स के साथ हेडर्स और फुटर्स लगाना, हेड और ट्रेल्स लगाना। नेटवर्क क्या करता है, इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि हर पैकेट के साथ एक आईपी एड्रेस अटैच करता है ये, ताकि जब भी नेटवर्क ट्रेवल करे या रिसीवर के पास पहुंचे तो ये आइडेंटिफाई हो कि ये पैकेट उसी इंफॉर्मेशन का एक पार्ट है। अब बात करते हैं ट्रांसपोर्ट लेयर की। तो ट्रांसपोर्ट लेयर का जो काम है, ये काम करता है कि मैसेज रिलायबिलिटी के साथ पहुंच जाए, delivery each and every packet की प्रोसेस जो है वो सबसे लोवेस्ट पाथ यूज़ करे और वहाँ पे पहुँच जाए। नेक्स्ट है सेशन। तो सेशन लेयर का क्या काम है कि ये इस्टेब्लिश करता है और मैनेज और टर्मिनेट करता है, यानी जब भी आप मैसेज सेंड करते हैं तो एक सेशन आपके बीच में इस्टेब्लिश होता है। ये सिंप्लेक्स हो सकता है, हाफ डुप्लेक्स हो सकता है, फुल डुप्लेक्स हो सकता है, इनके बीच में एक सिक्योर कनेक्शन इस्टेब्लिश करना। नेक्स्ट है प्रेजेंटेशन लेयर। जब ये सारे पैकेट्स ये सारे लेयर से होते हुए पहुंचते हैं प्रेजेंटेशन लेयर के पास, तो जैसा कि नाम है इसका, ये रिस्पॉन्सिबल है ट्रांसलेशन के लिए, क्योंकि बहुत सारे कंप्यूटर जब नेटवर्क पे ट्रांसमिट करते हैं तो इंक्रिप्शन यूज़ करते हैं। जैसे आपने हमने आपको इन्फॉर्मेशन बताई थी कि जब आप व्हाट्सएप ओपन करते हैं तो आपको ऊपर स्क्रीन पे दिखाई देता है end to end encryption. Telegram open करते हैं तो ऐसा नहीं दिखाई देता है आपको। आप आईमो यूज़ करते हैं वहाँ पे भी ऐसा नहीं होता है। तो यानी एंड टू एंड इंक्रिप्शन का मतलब क्या है कि यहाँ पे जब data transfer होता है एक व्हाट्सएप से दूसरे व्हाट्सएप यूज़र के बीच में, तो ये इनक्रिप्टेड होता है। लाइक यहाँ पे टू डिवाइसेस हैं तो इनके बीच में जब data transfer हो रहा है इनक्रिप्टेड है, यानी अनरीडेबल फॉर्मेट में। तो ये काम भी प्रेजेंटेशन लेयर का है। Before presenting the message, before sending the message to the application, particular application, चाहे वो आपका हो सकता है ब्राउज़र हो, हो सकता है आपका ईमेल हो, हो सकता है कि कोई चैट बॉक्स हो, जहाँ पे जब इंफॉर्मेशन डिलीवर हो रही है इससे पहले ये मैसेज ट्रांसलेट करना, रीअसेंबल करना, रीअरेंज करना, रिफॉर्म करना, ये सारा कुछ काम है आपका प्रेजेंटेशन लेयर का। नेक्स्ट इज एप्लीकेशन. तो इस लेयर में क्या होता है, layer provide the service to the user. Actually user को पता ही नहीं चलता। जैसे मान लीजिए हम यूज़र हैं, मैं अपने दोस्त के साथ कोई चैटिंग कर रहा हूँ, इंस्टेंट मैसेजिंग कर रहा हूँ, तो वहाँ पे मुझे नहीं पता कि ये सारा बिहाइंड प्रोसेस कितना कुछ हुआ है एक मैसेज को, एक टेक्स्ट को या एक इमेज या एक वीडियो को एक डिवाइस यानी कि सेंडर से मुझ तक पहुँचने में। लेकिन you are the computer student, आप आईटी स्टूडेंट हैं तो आपको पता होना चाहिए कि ये सारा कुछ कैसे होता है। यहाँ पे बहुत सारे प्रोटोकॉल काम करते हैं, जैसे टीसीपी है, आईपी है काम करता है, यहाँ पे यूडीपी काम करता है, यूआरपी काम करता है। यहाँ पे जो डेटा लिंक लेयर है वो सीआरसी भी चेक करता है, यानी साइक्लिक रिडंडेंसी चेक भी करता है। यानी before sending the message to the network layer, यहाँ पे डेटा लिंक लेयर क्या करता है, वो चेक कर लेता है, एक bit, one bit data send करके चेक करता है।
इसको हम कहते हैं पिंग करना भी, या इसको हम सीआरसी चेक करना भी कहते हैं। वो रिडंडेंसी चेक कर लेता है, अगर वन बिट सेंड और वन बिट रिसीव हो जाता है तो यहाँ पे इसका मतलब कि कनेक्शन स्टेब्लिश्ड है, कनेक्शन वर्किंग है, सेशन वर्किंग है, तब वो फिर बाकी पैकेट्स को भेजना स्टार्ट करता है। तो ये सारा कुछ प्रोसेस होता है आपके डेटा को ट्रैवल करने में नेटवर्क पे। तो now we are ending the session और बाकी की चीज़ें हम कल डिस्कस करेंगे।